सत्रह में जब जियो का नेट आया तो तब समझ में आई, बहुत सारे लोगों की वीडियोस देखी। उससे पहले मैं सिर्फ मेरे पास एक ल्यूसेंट की बुक थी, गांव में ज़्यादा किताबें मिलती नहीं थी वहाँ पे। घटना चक्र से मैं सत्रह में इंट्रोड्यूस हुई पहली बार, तो मुझे समझ आया कि लक्ष्मीकांत भी कोई किताब है, घटना चक्र है, स्पेक्ट्रम है, एनसीईआरटी पढ़नी होती है। मेरे अंदर ये था कि अगर मतलब किसी को मैं देख रही हूँ कि ये बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है, तो एक ये कि रहता था कि भाई मुझे भी इतनी ही करनी है, इससे ज़्यादा करनी है। इस तरीके का मोटिवेशन मिलता है, गाइडेंस भी मिलती है। हमें खुद का एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। जब आपका ये क्लियर हो गया कि आपके पास ऑप्शन ही नहीं है छोड़ने का, तो आप उसे करेंगे ही करेंगे।
हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है विभांशु और स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए video में। दोस्तों आज हमारे साथ Anchal Chauhan मैम है, जिनका uppcs 2021 के रिजल्ट में DSP की पोस्ट पर चयन हुआ है, 14 Rank है। तो आज के इस video में हम इनसे जानेंगे, क्योंकि आप लोग हिंदी माध्यम से जो है बहुत सारे छात्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं, तो आप लोग कमेंट करते हैं कि जो हिंदी माध्यम से सिलेक्ट हुए हैं कैंडिडेट उनका video कीजिए। तो मैम का hindi medium था और इन्होंने self study से तैयारी की, यानी कि खुद से ही तैयारी की है। तो आज इस video में हम कवर करेंगे, इनकी स्ट्रैटेजी के बारे में जानेंगे, साथ साथ इन्होंने क्या बुक लिस्ट फॉलो की थी कि इनको ये पोस्ट, अ, मिली है। तो सब कुछ आज के इस video में कवर करेंगे। बस आप लोग video को अंत तक देखते रहिएगा एंड चैनल पर पहली बार है चैनल को subscribe कर नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे video की रेगुलर अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। मैम सबसे पहले तो आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई ma'am.
Thank you, thank you so much.
Uh, ma'am सबसे पहले तो हम आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड जानना चाहेंगे।
मैंने एमएससी किया है स्टैटिस्टिक्स से और उसके बाद इसमें तैयारी में आई हूँ मैं।
तो आपका ये कौन सा अटेम्प्ट था तैयारी के लिए?
तैयारी के लिए मेरा मेंस में तीसरा अटैम्प्ट था, दो बार उससे पहले मैं मतलब ओवरऑल मिलाएँ तो पांचवा अटैम्प्ट था। प्री मेरा दो बार नहीं हुआ था, सत्रह में मेरा पहला, पहली बार प्री हुआ था, सत्रह अट्ठारह में मैंने मेंस दिया, फिर उन्नीस बीस में मेरा गैप रहा, फिर इक्कीस वाले में मेरा अभी हुआ है सिलेक्शन।
तो इसके पहले जब चीज़ें नहीं हो रही थी, सिलेक्शन नहीं हो रहा था या फिर कहीं ना कहीं interview तक नहीं पहुंच रही थी, तो आपसे आपको क्या लगता है गलतियां कहां पर हो रही थी जिसकी वजह से नहीं हो पा रहा था?
मेरा गलती तो मैं नहीं कहूँगी, थोड़ा जानकारी का अभाव था। मेनली सत्रह में, जैसे हम सभी को पता है, सत्रह में आया था जियो फ्री इंटरनेट आया था। उससे पहले मेरे पास कोई गाइडेंस नहीं थी, परिवार में या गांव में भी कोई तैयारी नहीं कर रहा था। सत्रह में जब जियो का नेट आया तो तब समझ में आई, बहुत सारे लोगों की वीडियोस देखी, फ्री में वो अवेलेबल थी, वहाँ से मैंने फिर समझ में आया। घटना चक्र में पहली बार इंट्रोड्यूस ही सत्रह में हुई थी। उससे पहले मैं सिर्फ मेरे पास एक ल्यूसेंट की बुक थी, गाँव में ज़्यादा किताबें मिलती नहीं थी वहाँ पे, तो मैंने वो दे के प्री मैंने मतलब उसी से मैं देती थी क्योंकि मेरे पास किताबें ही नहीं थी, तो थोड़ा जानकारी का अभाव मैं मानूंगी। घटना चक्र से मैं सत्रह में इंट्रोड्यूस हुई पहली बार, तो मुझे समझ आया कि लक्ष्मीकांत भी कोई किताब है, घटना चक्र है, स्पेक्ट्रम है, एनसीईआरटी पढ़नी होती है। तब उस टाइम मैंने बहुत शॉर्ट टाइम में मैंने कुछ घटना चक्र सारी मैं खरीद भी नहीं पाई थी, वो मैंने खरीदी। तब मुझे मतलब इतना अच्छा लगा उन्हें देख के कि अच्छा ये सब कुछ अवेलेबल है, मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा कि क्यों हमें रिसर्च करने की ज़रूरत है। तो मुझे फिर उन्हें पढ़ने का एक तरीके से देखो तो एडिक्शन हो गया कि नहीं सारा मुझे याद कर लेना है। और मेरा सत्रह में प्री पहली बार निकला था, उसके बाद मेरा प्री नहीं रुका कभी भी।
तो प्री, अ, प्रीलिम्स के लिए आपने कौन कौन सी लिस्ट वगैरह फॉलो की थी?
प्री के लिए मैंने उस टाइम पे मेनली तो मुझे पता चल गया था कि हाँ एनसीईआरटी वगैरह पढ़नी होती हैं, वो सब मैंने थोड़ा थोड़ा पढ़ना शुरू कर दिया था। लेकिन प्री में मेन रोल मेरा जो रहा है घटना चक्र का रहा है। टेस्ट सीरीज़ मैंने बहुत टेस्ट सीरीज़ लगाई थी, तब समझ आ गया था कि टेस्ट सोल्व करो रूम पे बैठ के, क्योंकि मेनली प्रेशर आपको वहाँ पे वो 150 क्वेश्चन का डील करना रहता है। टेस्ट सीरीज़ मैंने लगाई थी, उसके बाद मैंने लक्ष्मीकांत पढ़ी थी, स्पेक्ट्रम पढ़ी थी, और ज्योग्राफी के लिए मैंने मेनली एक जेसी लियोंग की इंग्लिश में रहती है वो किताब, लेकिन थोड़ी लैंग्वेज उसकी ईजी है, वो मैंने पढ़ी थी। आर्ट एंड कल्चर के लिए मैंने वो नितिन सिंघानिया की किताब आती है, वो मैंने पढ़ी थी। इकोनॉमिक्स के लिए मैंने थोड़ा रमेश सिंह पढ़ने की कोशिश की थी, पर वो काफ़ी बल्कि बुक है, वो मुझे उतनी समझ नहीं आई। एक ल्यूसेंट की किताब आती है, वो सभी को पता रहता है, वो मैंने उसमें से मैंने एनिशियंट हिस्ट्री के लिए और इकोनॉमिक्स के लिए वो मैंने काफ़ी चीज़ें उससे कवर की थी। साइंस मेरा बैकग्राउंड था तो उसके लिए मैंने कोई स्पेसिफिक किताब नहीं पढ़ी, पर फिर भी घटना चक्र से थोड़ा क्वेश्चन उसके लिए मैं लगा लेती थी, तो वो वहाँ से हो गया था मेरा।
और करंट अफेयर के लिए क्या चीज़ें की थी?
हाँ, करंट अफेयर्स के लिए ना, करंट अफेयर्स एक ऐसी चीज़ थी कि जिसमें मुझे बहुत इंटरेस्ट था, और मेरी ये स्ट्रेटजी थी कि मेरा स्टैटिक चाहे जैसा भी जाए, करंट का मेरा कोई क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ये मैं खुद से सोच के जाती थी हमेशा। तो करंट अफेयर के लिए जहाँ से मतलब मैं घर, अपने घर से शामली के, शामली में है मेरा घर, वहाँ से मैं तैयारी करी थी, वहाँ पे मिलती थी अरिहंत की एक किताब आती है, ठीक है, पहले लोकल मार्केट में अरिहंत की जो किताब है उसी की पहुँच थी, बहुत सारी किताबों की पहुँच नहीं थी, तो मैं थ्रू आउट ईयर मतलब बारह महीने की मैं अरिहंत खरीदती थी। फिर धीरे धीरे अभी अट्ठारह वाले में या इक्कीस वाले में तो मुझे समझ आ गया था कि क्रॉनिकल वगैरह भी पढ़ सकते हैं, पर क्योंकि मैं अरिहंत पढ़ रही थी तो थ्रू आउट मैं अरिहंत को ही फॉलो करती थी, लेकिन उसके अलावा मैं न्यूज़पेपर भी पढ़ती थी, क्योंकि करंट अफेयर की ना एक स्ट्रेटजी है। मान लो अगर हम ये सोच के चलेंगे कि हमें ये पढ़ना है कि हमें सिर्फ हम सोचेंगे मैगज़ीन पढ़नी है, तो उससे ना लगता है कि चीज़ें याद करनी पड़ रही हैं, या मान लो ईयरली कंपाइलेशन पढ़ेंगे, लेकिन अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो हमारे माइंड को ना इन्फॉर्मेशन जाने लगती है कि अच्छा ये न्यूज़ में चल रहा है, तो उसे न्यूज़पेपर पढ़ने से उसे याद नहीं करना ना नोट्स बनाने, लेकिन हमें ये पता चल गया कि हाँ यहाँ से कोई ऐसी चीज़ें हुई हैं, कोई इवेंट हुआ है, कोई योजना लॉन्च हुई है, कोई मतलब ओलंपिक चल रहा है, इस तरीके की चीज़ें। तो मैं न्यूज़पेपर पढ़ के अपने आप को ये इन्फॉर्मेशन देती रहती थी कि अच्छा अभी ये सारी चीज़ें चल रही हैं। और जब मैं उसमें से फिर अपना मंथली कंपाइलेशन पढ़ती थी, जो भी मेरी मैगज़ीन होती थी, तब समझ में आता था कि अच्छा हाँ ये इम्पोर्टेंट है, हमने पढ़ा था, वो एक तरीके से फिर रिवीजन हो जाता है। और दूसरी बात, करंट अफेयर के लिए कुछ चीज़ें हमेशा हमें पता है इम्पोर्टेंट होती हैं, जैसे इकोनॉमिक सर्वे रहता है या बजट रहता है, तो उसमें हमें क्या करना चाहिए ना, जैसे हमें पता है कि भाई बजट आता है जिस तारीख को, एक तारीख को आता है, एक फरवरी को आ रहा है, तो हमें पहले ही अपने आप को ना तैयार कर लेना चाहिए कि हमें बजट उसी दिन देखना है, क्योंकि बजट से हर साल प्री में भी और मेंस में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो टफ रहता है अगर आप उसे ये सोच के पढ़ेंगे ना कि हम सिर्फ मैगजीन में से पढ़ लेंगे। अच्छी चीज़ क्या है कि आपने जिस दिन बजट आया है उस दिन आप दो चार घंटे बैठ के प्रॉपर न्यूज़ देखें, वो आपको बहुत हेल्प करता है और उससे आपको बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व करने में भी हेल्प मिलती है।
तो आपने कौन सा न्यूज़पेपर और मैगजीन वगैरह फॉलो किया था?
न्यूज़पेपर में मेरा हिंदी मीडियम था, पहले मैंने कोशिश की द हिंदू पढ़ने की तो मुझे उतना समझ में आया नहीं, तो मैं दैनिक जागरण का नेशनल एडिशन आता है वो पढ़ती थी। उसके लिए मैंने क्या किया था, क्योंकि नेशनल एडिशन हर जगह मिलता नहीं है, तो मैंने क्या किया था, टेलीग्राम पे ग्रुप बने रहते हैं, वो पचास पचास मतलब रुपये में आपको तीन तीन महीने का सब्सक्रिप्शन दे देते हैं। तो उसमें मैंने वो सब्सक्राइब किया हुआ था, वो सुबह मतलब पाँच बजे आपको न्यूज़पेपर मिल जाता है, तो उसमें आपको बहुत सारे मिलते हैं, लेकिन थ्रू आउट जो मैं पढ़ती थी वो दैनिक जागरण था। उसके अलावा कभी टाइम मिला तो एडिटोरियल मुझे पढ़ना अच्छा लगता था अपने लिए, तो वो मैं पढ़ लेती थी। मैगज़ीन की एज सच बात करूँ अगर मैं, तो शुरू में जब हम मतलब तैयारी करते हैं, हम सबको बताया जाता है कि हाँ भाई योजना और कुरुक्षेत्र पढ़नी चाहिए। मैं मैंने वो पढ़ी हैं, ठीक है, मैंने वो एक डेढ़ साल तक मैंने वो किताबें पढ़ी हैं और उसका फ़ायदा मुझे मेरे एस्से के पेपर में रहा है। आंसर राइटिंग भी बहुत हद तक आप लैंग्वेज लिखना सीख जाते हैं। अगर आप योजना, अगर आपके पास टाइम है तो आप योजना कुरुक्षेत्र एक दो बार पढ़ के देख लें, उसमें कई बार बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक बहुत अच्छे से कवर किए जाते हैं। योजना कुरुक्षेत्र भी मैंने पढ़ी थी और मंथली तो मैं ये पढ़ती थी। पढ़ी तो मैंने कुछ टाइम के लिए विज़न वाली भी है, लेकिन वो ये रहता है थोड़ी टफ रहती है पढ़नी, अगर पढ़ सकें तो अच्छी चीज़ है, लेकिन कोई भी एक फ़िक्स कर लें, जो भी आपको लगता है कि आप बारह महीने साल के ख़रीद सकते हैं वो आप अपनी फ़िक्स कर लें। वो आपकी घटना चक्र हो सकती है, आपकी अरिहंत वाली हो सकती है, या कोई भी मतलब क्रॉनिकल वगैरह कोई भी हो सकती है।
एक सबसे बड़ा चैलेंजिंग फ़ेज़ आता है जो सेकंड पेपर होता है सी सेट वाला, तो उसके लिए आपने क्या चीज़ें की थी?
हाँ, सी सेट वाला मुझे अभी दो साल से डरा रहा था पेपर, क्योंकि पहले क्या था कि मेरा साइंस और मैथ्स मेरा बैकग्राउंड था, मैं थोड़ा इधर एसएससी वगैरह के भी कर लेती थी तैयारी, ये लगता था तो मैथ्स वगैरह मेरा तब हो जाता था। लेकिन जब मैं फिर पूरा फोकस मेरा सी सेट पे हो गया तो मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि सी सेट उतना आसान पेपर नहीं है। आप क्या करें कि अगर आपका साइंस और मैथ्स वाला बैकग्राउंड नहीं है, वो मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैथ्स के क्वेश्चन आते हैं उसमें, तो अगर आप ईजी रहते हैं, अगर आपका मैथ्स बैकग्राउंड है तो आप उनको ईजीली कर ले जाएंगे। नहीं तो क्या करें, सिंपल एक चीज़ ये है कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन उठा लें, ठीक है, उस हिसाब से फिर आप उसको सॉल्व करना शुरू करें। हिंदी का जो भी उसमें पोर्शन रहेगा, इंग्लिश का रहेगा, मैथ्स का रहेगा, आप उस हिसाब के उसी तरीके के क्वेश्चन करने शुरू करें। सबसे सिंपल तरीका है मुझे जो लगता है वो यही है कि प्रीवियस ईयर उठाएं, उन्हें सॉल्व करें और उसके बाद देखें कि क्या आप चालीस पचास तक कर ले जा रहे हैं, उतना कर ले जा रहे हैं तो बहुत हो जाता है वो।
जी मैम, हम मेंस की तरफ चलेंगे तो मेंस में सबसे पहली बात आती है कि आंसर राइटिंग करने की, और स्पीड वाली बात आती है क्योंकि आपको कम टाइम में वहाँ पर अच्छे से लिखना होता है, तो उसके लिए मतलब क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए?
मेंस के लिए मेनली जब हम लिखते हैं आंसर्स तो मेन प्रॉब्लम आती है कि एक तो कि 125 शब्दों में, 200 शब्दों में अपना आंसर कैसे ख़त्म करें। पहले मेरे पॉइंट्स जो हो जाते थे वो बड़े हो जाते थे काफ़ी, तो वो एक तो टाइम के साथ ही आएगी आपकी कि टाइम के साथ आप लिखना चीज़ों को सीखें। आप एक काम कर सकते हैं कि टॉपर्स की कॉपियाँ बहुत अवेलेबल रहती हैं, आप टॉपर्स की कॉपी उठाएं, यूपी यूपी पीसीएस की कम रहती है, यूपीएससी की भी उठा लें, वो आपको गाइडेंस मिल जाएगा वहाँ से। आपने उसका उठा लिया तो आप देखें कि आप कैसे लिख रहे हैं, उन्होंने कैसे लिखा है, अपनी कॉपी को खुद से जज करें। आप एक आंसर को दो तीन बार लिख के देखें, आपको खुद से उसमें, आप एक बार लिखेंगे उसे खुद से पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा कि कहाँ से आप और पॉइंट उसमें आप डाल सकते हैं, तो इस तरीके से कर सकते हैं। और ये रहता है जैसे प्रैक्टिस के लिए कुछ ना कुछ, जैसे दृष्टि वाले क्या करते हैं कि कुछ क्वेश्चंस डालते हैं, दृष्टि हिंदी मीडियम में डालता है, तो आप उन क्वेश्चंस को अगर आपको नहीं भी आ रहा है तो एज इट इज़ पढ़ लें, तो ये रहेगा कि हाँ एक फॉर्मेटिंग करना आप सीख जाएंगे।
जी मैम, जो सबसे पहला पेपर होता है मेंस में एसए का होता है, तो उसके लिए आपने क्या चीज़ें फॉलो की थी?
एसे के लिए मैं एडिटोरियल्स वगैरह पढ़ती थी, तो उसमें मुझे ये समझ आ गया था कि किस तरीके से मतलब आप अपनी चीज़ों को एक इफ़ेक्टिव वे में कह सकते हैं। तो थोड़ा मैंने एक निशांत जैन सर की किताब आई थी, दृष्टि पब्लिकेशन ने ही निकाली थी, वो किताब मैंने उस टाइम पे देखी थी। तो क्योंकि हम पहले ऐसे लिखते हैं स्कूल कॉलेज में, कॉलेज में तो नहीं लिखे हमने, स्कूल में ही लिखे थे, तो लगता था कि हाँ वैसे ही लिखे जाएंगे। लेकिन फिर जब वहाँ से ऐसे वाली जो एक किताब आती है निशांत जैन सर की, वो मैंने देखी, उसमें वो बताते हैं कि आप एसे एसे को कितने डायमेंशन में लिख सकते हैं, ठीक है। तो उस तरीके से आप चीज़ों को उसमें पॉइंट इंक्लूड कर सकते हैं कि अगर हमें चीज़ें हमें बहुत ज़्यादा नहीं आ रही हैं समझ में, अगर हम अपने घर से प्रैक्टिस करके गए हैं तो ठीक है, लेकिन अगर आपके पास डायमेंशन है, सो आपका सामाजिक पक्ष लिखना है, आर्थिक पक्ष लिखना है, राजनीतिक लिखना है, उसका किस पे कैसे प्रभाव पड़ेगा नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, इस तरीके से आप टारगेट करके ग्रुप को, महिलाओं को, बच्चों को, या इस तरीके से उसमें फिर समझ में आ जाती है कि इस तरीके से आपको चीज़ों को लेके जाना है।
तो दूसरा पेपर होता है हिंदी का, तो उसके लिए आपने क्या चीज़ें फॉलो की थी?
हिंदी के लिए हिंदी जनरल हिंदी की अगर हम बात करें तो उसमें एक टॉपिक रहता है पत्र लेखन वाला, वो सबसे ज़्यादा कहीं ना कहीं परेशान करता है बच्चों को। तो उसके लिए एस कुमार सर, वो शायद अभी DSP हैं, उनका एक चैनल है, उन्होंने बहुत अच्छे से बताया हुआ है कि आप लेटर राइटिंग कैसे कर सकते हैं। तो मैंने वहाँ से तो पूरा लेटर वाला कवर कर लिया था, उसके मैंने खुद से नोट्स भी बनाए थे, उनकी किताब भी आती है, घटना चक्र की भी एक किताब आती है। मेन फिर भी मैं यही कहूँगी कि हमारे पास बहुत सारा पढ़ा रहता है पढ़ने के लिए, भाई विलोम है इतने कहाँ तक पढ़ें। मेन जो आपको डायरेक्शन दिखाएंगी चीज़ें, अपना सिलेबस, उसके बाद अपने प्रीवियस ईयर का अगर आपको सॉल्यूशन मिल जाए कहीं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं मिले तो आप अनसोल्ड ले लें और ज़रूर ले लें, वो हर एक पेपर का लें, आप अनसोल्ड लें, उसके हिसाब से आप उन चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करें। और एक चीज़ जैसे प्री में भी देखते हैं हम कि रिपीट होते हैं क्वेश्चन, मेंस में भी क्वेश्चन रिपीट होते हैं, तो मेंस में भी कई बार ये रहता है कि जो विलोम पूछे हैं उसके दाएं बाएं के पूछे जा सकते हैं। तो अब क्या करना है कि आप प्रीवियस ईयर को बहुत अच्छे से, मतलब उनको तो रट ही लें, उनको तो छोड़े ही ना, और उसके आसपास की चीज़ों को भी इसी तरीके से कवर करने की कोशिश करें कि ये पूछा गया है, शायद ये भी सिमिलर है, ये आ सकता है। तो उसमें पत्र के लिए तो आपको हो गया, आप एस कुमार सर का सर का चैनल फॉलो कर सकते हैं और उनकी किताब भी आती है एक, और विलोम वगैरह के लिए आप कोई भी किताब लगा सकते हैं, हरदेव भारी की किताब आती है, वो भी अच्छी है। और उसके बाद संक्षेपण वगैरह है, उसके लिए भी आप ये हरदेव भारी की किताब आती है, वो उसमें काफ़ी अच्छे से बताया गया है, तो उससे आपका कवर हो जाएगा सारा।
जो जीएस का चारों पेपर होता है तो उसका अगर कुछ आप फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर का बता पाएँ।
फर्स्ट पेपर में मेनली हिस्ट्री के लिए मैं बताती हूँ। हिस्ट्री में क्योंकि जैसे उसमें आर्ट एंड कल्चर वाला रहता है, वो मैंने नितिन सिंघानिया से कवर किया था, वो मैंने अट्ठारह में पढ़ी थी, इक्कीस वाले में भी मैंने वो उसी से कवर किया है। आर्ट एंड कल्चर वो आपका उससे कवर हो जाएगा, कुछ एक दो टॉपिक आपके एनसीईआरटी से कवर हो जाएंगे। और वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए मैंने क्या किया था, पहले मैंने अर्जुन अर्जुन देव वाली एक किताब आती है वो मैंने पढ़ी थी, लेकिन वो मुझे उतनी मतलब उससे मैं रिटेन नहीं कर पाई। तो इस बार मेरा इक्कीस वाले में मैंने मेरी जो मेन स्ट्रेटजी थी ना वो क्या थी, ये तो मैं गूगल से किसी सिंपल टॉपिक को मैंने डाला, गूगल से मैं सर्च करके उसको उससे क्या पाँच छः पॉइंट उसके लिख लेती थी। नहीं तो ध्येय वालों की एक सीरीज़ आती है प्रॉपर वर्ल्ड हिस्ट्री पे, वो मैंने देखी थी। मैं जैसे टेस्ट सीरीज़ लिखने जाती थी तो मेरा अगर वर्ल्ड हिस्ट्री का है तो मैं उसमें से टॉपिक देखती थी, क्योंकि मेनली हमें क्या करना है, छोटे छोटे हमें आंसर लिखने हैं, बहुत ज़्यादा पढ़ के करना क्या है, पॉइंट उठाओ और उन्हीं के आसपास अपने आंसर को लिख दो, घुमा दो। तो मेन यही किया मैंने हिस्ट्री के लिए, और मॉडर्न हिस्ट्री स्पेक्ट्रम से मेरी कवर हो गई थी। ज्योग्राफी मेरा दो साल ज्योग्राफी ऑप्शनल रहा है तो उसके लिए मैंने अलग से किताब नहीं पढ़ी थी। और उसके बाद सोसाइटी वगैरह का पार्ट आपका टेस्ट सीरीज़ में जब आप लिखते हैं तो वो वहाँ से बहुत हद तक उनके सॉल्यूशन से कवर हो जाता है। और जी एस सेकंड के लिए अगर हम बात करें तो कुछ टॉपिक तो उसके प्रॉपर आपके लक्ष्मीकांत से ही कवर हो जाएंगे। उसके बाद दृष्टि पब्लिक की भी एक किताब आती है, और एक एक रिपोर्ट आती है प्रशासन, द्वितीय प्रशासनिक आयोग वाली जो रिपोर्ट है, थोड़ी बहुत मैंने वो पढ़ी थी, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ी थी, तो वो वहाँ से सारी चीज़ें कवर हो गई थी। उसके बाद हमारा जो थर्ड पेपर आता है इकोनॉमिक्स वाला, इकोनॉमिक रहता है उसमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट, वो बहुत ज़्यादा आपका करंट अफेयर्स वाला ही रहता है, तो अगर आपने करंट अफेयर अच्छे से किया वहाँ से हो जाएगा। फोर्थ पेपर एथिक्स, ये पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है, कारण आपको एक किताब पढ़नी है। और अगर आप हिंदी मीडियम के हैं, पहले मुझे लगता था जब मैंने अट्ठारह में पेपर दिया था मुझे एथिक्स से बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, नहीं मुझे ये लग रहा था एथिक्स में तो मतलब पता ही नहीं क्या है, क्योंकि बाकी सब्जेक्ट से आप प्री में इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, लेकिन एथिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको सिर्फ मेंस में ही पढ़ना है, और अगर आपके पास गाइडेंस नहीं है तो वो वाकई में डराएगा पेपर। तो मैंने अट्ठारह में क्या किया कि लेक्सिकन की एक किताब आती है वो वाली मैंने ली, और एक डी सुब्बा राव की किताब आती है एक, लेकिन मैंने मेनली जो पढ़ी वो मैंने लेक्सिकन की ही पढ़ी। तो लेक्सिकन की किताब मैंने बहुत मतलब बहुत अच्छे से पढ़ी थी वो, मैंने कई कई बार सारी चीज़ों को डेफिनेशंस वगैरह सारी उससे की। तो इक्कीस वाले में मैंने ये किया कि टेस्ट सीरीज जो भी लगाई उसके अलावा जो मुझे चीज़ें नहीं समझ में आती थी वो मैं बिल्कुल एज इट इज़ उसको कोशिश करती थी, या तो मुझे गूगल से मिल जाए या फिर दृष्टि वाले छोटी छोटी वीडियो निकालते हैं, मतलब वीडियो बड़ी रहती है लेकिन उनके कुछ कुछ कटिंग में पार्ट मिल जाएंगे वो, तो वो वहाँ से मैं टॉपिक उसको समझने की कोशिश करती थी, तो फिर मैंने वहाँ से कवर किया। केस स्टडी के ज़्यादा एक दो क्वेश्चन आते हैं वो आप सॉल्व करके जाएं, क्योंकि उससे ये रहता है आपको एडिशनल पॉइंट मिल जाएंगे। एथिक्स के पेपर में ना थोड़ा सा मतलब मुझे लगता है कि हम ये ना सोच के कि सिर्फ पेपर देना है, थोड़ा ये सोचे कि इसमें हम अपने मतलब गैप को फिल कर सकते हैं। तो उसका सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप उसमें भी फिर यही है कि टॉपर्स की कॉपी देखें, एनालाइज करें, क्योंकि भले ही वो इंग्लिश मीडियम में है पर आपको समझ में आ जाएगा कि वो क्या करते हैं। आप उन्होंने कोई बात की, उसके बीच बाद उन्होंने एक एग्जाम्पल दे दिया, वो चीज़ें मैंने भी इंक्लूड करने की कोशिश की, तो इस तरीके से मैंने कवर किया।
आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट मैम?
ऑप्शनल मैंने इस बार हिंदी साहित्य लिया है, अट्ठारह में मैंने दिया था ज्योग्राफी से, तो इस बार मेरा हिंदी साहित्य रहा है।
तो क्या रीज़न रहा कि आपने ऑप्शनल चेंज किया अपना?
ऑप्शनल चेंज करने के दो रीज़न थे। एक तो मैं मतलब ज्योग्राफी में अपनी तरफ से मुझे लग रहा था मैं बहुत पढ़ चुकी हूँ और मैं अगर पढ़ूंगी भी तो हो सकता है कि भाई मैं लिस्ट में आ जाऊँ, पर Rank मेरी इम्प्रूव होने के चांस मुझे लग नहीं रहे थे। हम पढ़ते हैं, हमें पता रहती है अपना कि हम कितना उसमें कर पा रहे हैं। दूसरा, ज्योग्राफी में जो एक मेन प्रॉब्लम मुझे आ रही थी, क्योंकि मेरी Coaching तो थी नहीं कहीं पे, स्टार्टिंग से मेरा थ्रू आउट self study रहा है, तो मुझे जो मेन प्रॉब्लम आ रही थी उसमें ये आ रही थी कि बुक्स जो थी वो इंग्लिश से ट्रांसलेटेड थी, हिंदी की लैंग्वेज अपनी अलग होती है, लेकिन जब आप ट्रांसलेटेड किताबें पढ़ते हैं ना तो वो चीज़ें आपको उतना उस इफेक्टिव तरीके से आप उनको रिटेन नहीं कर पाते। खुल्लर की मैंने किताब पढ़ी थी, तो वो खुल्लर जो थी आपकी हिंदी में लिखी हुई किताब है, बहुत अच्छी किताब है। वो अगर आप मतलब उसके फर्स्ट पेपर के भी कुछ टॉपिक कवर करना चाहें तो आप उससे कर सकते हैं, जैसे महासागरीय धाराएं वगैरह हैं, मानसून वाला है। ये टॉपिक अगर आप खुल्लर से पढ़ेंगे, जहाँ तक मुझे लगता है और किसी किताब से पढ़ेंगे उसके कंपैरिजन में ईजिली कर सकते हैं। तो और दूसरा मुझे ये लग रहा था कि जैसे एक ग्राउंड होता है कि हिंदी साहित्य मतलब हिंदी में ही आपके पास पूरा कंटेंट अवेलेबल है। ज्योग्राफी में थोड़ा सा मेरे मन में ये चीज़ आ गई थी कि इंग्लिश वालों को शायद उसमें एज मिल जाएगी मुझसे। तो फिर मैंने एक सौरभ सर है नायब तहसीलदार, उनका 2018 में हुआ था, एक फ्रेंड के थ्रू मेरी उनसे बात हुई थी, उन्होंने भी हिंदी साहित्य से ही निकाला था। तो थोड़ा सा मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि नहीं कर सकते हैं और इतना कम टाइम में भी कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा उसकी ज़रूरत नहीं है। तो फिर हम किसी को किए हुए देख लेते हैं और उससे बात हो जाए तो थोड़ा मोटिवेशन मिलता है। मेरा मेन रीज़न यही था कि सब्जेक्ट वही लेना है जिसमें सिर्फ मतलब सेम फील्ड पे हम लोग खेलें, ये ना हो कि इंग्लिश की वजह से किसी को एडवांटेज मिले और हिंदी की वजह से हम पीछे रह जाएं। तो मेन रीज़न यही था कि हिंदी साहित्य मैंने लिया था और रिजल्ट भी हिंदी साहित्य में अच्छा रहता है।
तो हिंदी साहित्य के लिए आपने मतलब कहाँ से चीज़ें पढ़ी थी?
हिंदी साहित्य के लिए तो ये दृष्टि की बुकलेट आती हैं, सत्रह बुकलेट रहती हैं, उसमें तेरह मेनली पढ़नी रहती है, चार उनके क्लास नोट्स रहते हैं। यूपी का पोर्शन मैंने सारा इंटरनेट से कवर किया था। ये उसमें मुझे हिंदी में बहुत अच्छी चीज़ ये लगी, जैसे मान लो अगर हम किसी और सब्जेक्ट के लिए सर्च करने जाएंगे गूगल पे तो वो आपको बहुत सारी चीज़ें इंग्लिश में मिलती हैं, लेकिन हिंदी का सब्जेक्ट है, आपको हिंदी में बहुत सारे, जैसे यूजीसी वाले क्या करते हैं, यूजीसी नेट वाले बच्चे अपना मतलब अपने रिसर्च पेपर डाले रहते हैं, तो उसमें जैसे जो प्रॉपर यूपी का पोर्शन है वो मैंने उनके ही पेपर्स से कवर किया था, जो रिसर्च पेपर हैं, जैसे उषा प्रियंवदा जी के बारे में मुझे काफ़ी अच्छा कंटेंट मिल गया था, मुक्तिबोध के बारे में काफ़ी अच्छा कंटेंट मिल गया था, तो सारा मैंने इंटरनेट से कवर किया।
तो ये जैसे कि आपने विकास सर का लेक्चर वगैरह भी ज्वाइन किया था या फिर जो उनके नोट्स आते हैं वही फॉलो किया था सर?
नहीं नहीं, उनकी बुकलेट्स आती हैं जो मार्केट में, वो मैंने ख़रीदी थी, वो मैंने पढ़ी थी।
जी मैम, जैसे कि आपका मतलब पूरा जो तैयारी रही वो self study से रही, तो बहुत सारे बच्चे Coaching भी करते हैं और बहुत सारे खुद से भी करना चाहते हैं, तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि हाँ आपने तो कर दिखाया, लेकिन क्या आपको लगता है कि Coaching की नीड पड़ती है?
Coaching की नीड देखो, हमें सबसे ज़रूरी चीज़ है हमें अपनी समझना, अपने परिवार की स्थिति समझना, हम जिस घर माहौल में रह रहे हैं उस सारी चीज़ों को देखना। Coaching के बिना नहीं हो सकता है ये नहीं कहना चाहिए, या हम नहीं कह सकते, क्योंकि मेरा हुआ है, बहुत सारे बच्चों को मैं जान रही हूँ जिनका बिना Coaching के हुआ है। लेकिन अगर आपके पास आपकी एज कम है, अभी आप मान लो ग्रेजुएशन में हैं और तुरंत आपको चाह रहे हैं कि आप मतलब चीज़ों को कर सकें, तो आप एक साल कम से कम Coaching में, अगर फाइनेंशियल सिचुएशन, फिर भी मैं यही कहूँगी अगर फाइनेंशियल सिचुएशन बहुत बड़ा हर्डल नहीं है तो आप एक साल के लिए Coaching में इन्वॉल्व हो जाएं। उसके दो तीन रीज़न हैं। जो सबसे बड़ा रीज़न मुझे लगता है कि जैसे हम मतलब यूपी बोर्ड के स्कूल से पढ़े हुए हैं, कॉलेज में हम जाते हैं, बहुत ज़्यादा क्लासेस वगैरह होती नहीं है, तो बहुत हद तक हम जो मतलब रियल कंपटीशन है ना, अभी तो इंटरनेट आ गया है, बहुत सारी चीज़ें हम देख लेते हैं, रियल कंपटीशन को हम फील नहीं कर पाते। Coaching में हम जाते हैं, देखते हैं कि भाई मतलब किस तरीके से बच्चे लगे हुए हैं। मान लो हम अगर हम बाहर रह रहे हैं हॉस्टल में, जो सीरियस बच्चों से हम मिलते हैं तो हमें लगता है कि अगर हम एफर्ट कर रहे हैं तो हम, मैंने मेरे अंदर ये था कि अगर मतलब किसी को मैं देख रही हूँ कि ये बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है, तो एक रह, ये कि रहता था कि भाई मुझे भी इतनी ही करनी है, इससे ज़्यादा करनी है, इस तरीके का मोटिवेशन मिलता है, गाइडेंस भी मिलती है। तो ये ठीक है कि अगर आप कर सकते हैं तो करें, अगर नहीं कर सकते तो बिना Coaching के बहुत बच्चे निकालते हैं हर साल, आप निकाल सकते हैं।
मैम जो इंटरनेट होता है, खासकर चाहे गूगल की बात करें या फिर यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल जो कि स्टडी यानी पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोज़ बनाते हैं, तो क्या आपने वो चीज़ें कहीं फॉलो की थी?
हाँ, मैंने दो तीन चैनल मैंने मतलब थ्रू आउट फॉलो करती थी। जैसे प्रशांत धवन सर का वर्ल्ड अफेयर्स आता है, पहले वो स्टडी आईक्यू पे पढ़ाते थे, वो मैं उनका वहाँ पे भी फॉलो करती थी, वो अच्छा लगता है। कई बार ऐसा होता है कि अगर कोई टॉपिक आ गया और अगर आपने उनको पढ़ा हुआ है तो आपके पास कुछ अच्छे पॉइंट निकल जाएंगे। अंकित सर भी स्टडी आईक्यू पे पढ़ाते हैं, वो भी अच्छे टॉपिक कवर करते हैं इकोनॉमिक्स वगैरह में। इसके अलावा एक चैनल का नाम तो मैं भूल रही हूँ, वो क्या करते हैं कि वो खाली टेस्ट लगाते हैं, जैसे कोई भी पेपर हुआ आपका यूपी के, मतलब आप वो आपके सारे टेस्ट कवर कराएंगे। उनकी सबसे अच्छी चीज़ मुझे क्या लगती है, भले ही नर्स का पेपर हो लेकिन यूपी लोक सेवा आयोग ने जो पेपर कराया है वो उसको कवर कराएंगे। और इसका फ़ायदा मुझे इक्कीस के में प्री में मिला था कि उसमें से एक दो क्वेश्चन रिपीट थे, तो वो मैंने मतलब लगाया था। इसके अलावा तो बहुत ज़्यादा मतलब इंटरनेट से तो बहुत ज़्यादा मैंने नहीं, चैनल बहुत ज़्यादा नहीं फॉलो किए।
तो मैम जैसे कि इतनी बड़ी जर्नी रहती है, कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव आता रहता है, तो उस फेज को आपने कैसे टैकल किया था?
एक तो आपका डिटर्मिनेशन बहुत स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें हैं कि अगर मान लो फाइनल लिस्ट में मैं बहुत, मेरे साथ एक फ्रेंड है मेरी, वो फाइनल लिस्ट से ही मतलब interview देने के बाद दो तीन बार interview देने के बाद बाहर हुई है। तो सबसे बड़ा रोल प्ले करता है आपका डिटर्मिनेशन, आपकी क्लियरिटी कि आपको ये करना है तो ये करना ही है।
आपको ये नहीं सोचना कि नहीं हुआ तो हम छोड़ के कुछ और कर लेंगे, ये सोचना नहीं हु, नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ और कैसे होगा। ठीक है, होता है हर साल, हर बच, बहुत बच्चों का होता है। तो जैसे मेरा पहले प्री नहीं होता था तो मैं प्री ओरिएंटेड थी कि भाई मुझे प्री पे फोकस करना है, कैसे प्री निकालना है, तो मुझे उन चीज़ों का, उन सवालों को मैंने ढूंढा तो मुझे उनके जवाब मिले। ऐसे फिर जब मैं मेंस में आई, मैंने बहुत सारी चीज़ें देखी कि अच्छा ये करूँगी तो ये हो जाएगा, ये करूँगी तो जीएस में कवर हो जाएगा, ऑप्शनल नहीं हो रहा तो ऑप्शनल चेंज कर ले रहे हैं। तो हमें खुद का एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। जब आपका ये क्लियर हो गया कि आपके पास ऑप्शन ही नहीं है छोड़ने का, तो आप उसे करेंगे ही करेंगे। लेकिन हाँ, अगर ये लगने लगे कि नहीं हो रहा है, हमसे नहीं होगा, तो पहले तो सीरियसली ये क्वेश्चन पूछना ज़रूरी है कि क्यों नहीं होगा। अगर सोचा है आपने एक दो साल दिए हैं, दिन दिन बहुत कीमती है, साल दो साल तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, आपका एक एक दिन कीमती है। अगर आपने दिया है किसी चीज़ में और अगर आपको ये लग रहा है कि नहीं होगा, तो पहले ये पूछे कि पहले क्यों आए थे हम तैयारी में। ठीक है, तो जब आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के जब आप खुद से आप खुद से सवाल पूछें तो आपको उनके आंसर्स मिलेंगे, आपको एक क्लियरिटी हो जाएगी कि हाँ हमें यही करना है। तो फिर आप चीज़ों में आप अपनी कमी ढूंढेंगे, आप इम्प्रूवमेंट करेंगे और हो जाएगी चीज़ें।
तो मैम, जो हमारे साथ छात्र जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं जो self study से तैयारी करें और हिंदी माध्यम से खासकर तैयारी करें, उनके लिए यदि आप कुछ सजेशन या मैसेज देना चाहें।
hindi medium के लिए मैं यही कहूँगी कि बहुत ज़्यादा ये प्रेशर तो देखो लेने की ज़रूरत नहीं है कि hindi medium और इंग्लिश मीडियम, क्योंकि कॉपी अच्छी hindi medium में भी लिखी जाती है और इंग्लिश मीडियम में भी लिखी जाती है। बस ये रहे कि आप अपना ऑप्शनल बहुत सोच समझ के चूज़ करें और ऐसे में hindi medium वालों को फ़ायदा मिलता है। ठीक है, जैसे इस बार UPSC का भी हम देख रहे हैं, हमने कई जगह सुना भी है कि UPSC का भी इस बार हिंदी में काफ़ी, मतलब जिन लोगों का hindi medium रहा है वो ऐसे काफ़ी अच्छा लिख ले गए हैं। एथिक्स में आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, जीएस में भी अच्छा कर सकते हैं, बस उसमें आपको थोड़ा सा ये रहेगा कि आप छोटे पॉइंट में लिखना सीख जाएं, क्योंकि इसमें मुझे काफ़ी समस्या आई थी, मैं अपनी बात कम शब्दों में नहीं कह पाती थी, वो एक प्रैक्टिस के बाद ही डेवलप हुई चीज़ें।
जी मैम, हमारे व्यूअर्स को आपने बहुत सारी बातें बताई, यानी कि प्रीलिम्स लेके पूरा मेंस तक की जो भी चीज़ें थी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने बहुत ही कीमती अपना समय दिया।
बिल्कुल, थैंक यू।
तो दोस्तों, आप लोग को आज का video कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। यदि video अच्छा लगा तो video को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।